उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सभापति रमेश यादव के छोटे बेटे अभिजीत यादव के मौत के मामले में पिछले 40 घंटों में चार थ्योरी उभर करके सामने आई है। हर घंटे दो घंटे पे मौत की थ्योरी बदल जा रही है। जरा सोचिए ऐसा क्यों हो रहा है। हम करेंगे इस मामले की गहन पड़ताल। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। अभिजीत की मौत कैसे हुई? लगभग 40 घंटे, 38 से 40 घंटे हो चुके हैं, लेकिन हर घंटे दो घंटे में मौत की थ्योरी बदल जा रही है। पहले माँ मीरा यादव ने कहा था कि वो नशे का आदी था, नशा करके आया, रात में झगड़ा हुआ और उसके बाद उसने चेस्ट पेन की बात की। चेस्ट पेन राइट साइड को बताया गया और जब सुबह हम उसको जगाने पहुँचे तो उसकी सांसें नहीं चल रही थी। फिर उसको हॉस्पिटल ले जाया गया और वहाँ पे डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। पहली थ्योरी ये थी। दूसरी थ्योरी ये आई कि माँ ने स्वीकार किया कि नशे न, नशा करके जब वो घर पे आया तो उससे कहा सुनी हुई थी और कहा सुनी के बाद उसने उसका गला घोट दिया था। ये दूसरी थ्योरी ये निकल करके आई। पुलिस ने इस आधार पर उनको अरेस्ट भी कर लिया था, उन्होंने जुर्म अपना कबूल कर लिया था। फिर थोड़ी देर बाद मीरा यादव ने अपना बयान बदला और उन्होंने कहा कि पति रमेश यादव के का हाथ हो सकता है हत्या के पीछे। तीसरी थ्योरी ये निकल कर के आई और अब चौथी थ्योरी एक बताई जा रही है कि उसने सुसाइड कर लिया। अब सवाल ये है कि चारों थ्योरी में कौन सी थ्योरी सच है? साइंस आ, कभी झूठ नहीं बोलता। जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है उसमें गला घोटने से आ, गला घोटने और सांस रुकने से मौत की बात है, सिर पे चोट की बात है। आखिरकार उस रात दारुल सफा में दारुल सफा में ऐसा कुछ तो हुआ जिसका पूरा सच अभी बाहर नहीं आ रहा है। एक बात और सामने आ रही है, वो ये है कि रमेश यादव और उनकी दूसरी पत्नी मीरा यादव के संबंध ठीक नहीं थे। ये अपने दोनों बेटों को लेकर के दारुल सफा में रह रही थी, जबकि वो अपने सरकारी बंगले में रह रहे थे। तो उनकी दो शादियां थीं। पहली पत्नी प्रेमा यादव एटा में रहती हैं, अपने बेटे आशीष के साथ, वो विधायक रह चुके हैं, और दूसरी पत्नी अपने दोनों बेटों के साथ दारुल सफा में रह रही थी। सवाल ये है कि आखिरकार वहाँ पे उस रात में वहाँ कौन-कौन मौजूद था, मौत कैसे हुई, नशे से तो मौत नहीं हुई है या चेस्ट पेन या हार्ट अटैक से मौत नहीं हुई है, ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट से लगभग क्लियर हो चुका है। अब बात यहाँ पे आती है कि क्या गला अकेले मीरा यादव ने घोटा या उनके साथ और लोग भी शामिल थे, मीरा यादव ने गला घोटा या किसी और ने गला घोटा। ये चार थ्योरियों पे पुलिस जो है, अब पुलिस को मीरा यादव के बयान में साफ-साफ कंट्राडिक्शन दिख रहा है और वो इस किसी भी नतीजे से नतीजे पे पहुंचने से पहले जो भी एविडेंस वहाँ पे मौजूद है या मिले हैं उससे उसको कोरोबोरेट करना चाहती है कि वो खास तौर से साइंटिफिक तरीके से, ताकि अब ये मामला यहीं तक नहीं रहने वाला, ये मामला अदालत में जाएगा तो वहाँ पे इसे साबित किया जा सके कि ये मौत हुई तो हुई कैसे, किस तरह से की गई और कौन-कौन इसमें शामिल है। तो ये 40 घंटे चार थ्योरी, गौर कीजिएगा, अभी अब इसमें डेवलपमेंट चल रहा है। तो ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar और उसे सब्सक्राइब कीजिए।